वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
मेरे बहुत ही प्रिय और बेहद सम्मानित साथियों, हृदय की असीम गहराइयों से अभिनंदन, बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। साथियों, आपके कमेंट्स के माध्यम से और आपके ईमेल्स के माध्यम से हमें ये बिल्कुल सुनिश्चित हो गया है कि इस श्रृंखला का बहुत ज़्यादा लाभ आप लोगों को मिल रहा है और आप इसको आगे भी यदि किसी को दुर्भाग्यवश आईवीएफ का सहारा लेना पड़ रहा है तो ये उनके हमेशा हमेशा काम का एपिसोड रहेगा। साथियों, आज इस एपिसोड में हम चर्चा करेंगे तुला लग्न के जातकों के बारे में। यदि उन्हें आईवीएफ, इक्सी या आईयूआई इस प्रकार की किसी भी पद्धति का सहारा लेना है तो वो इस एपिसोड के माध्यम से ये जान सकते हैं, ये सुनिश्चित कर सकते हैं कि आईवीएफ की सफलता की दर उनके लिए कितने प्रतिशत है। क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में ऐसे कई जातक हमसे मिलते हैं जो ये कहते हैं कि आचार्य जी, एक नहीं बल्कि दो या तीन बार आईवीएफ हमारा जो है वो असफल रहा है, पैसों को लेकर के हम टूट चुके हैं, समय हमारा बर्बाद हुआ और साथ ही हमारी भावनाओं का भी खिलवाड़ हुआ। उसी से प्रेरित होकर के हमने इस श्रृंखला का निर्माण किया है। आप स्वयं अपने लग्न और अपने जीवन साथी के लग्न, दोनों के लग्न के बारे में यदि विस्तार से जानना चाहते हैं कि कितनी है सफलता की दर, तो उससे संबंधित लग्न जो है उसका एपिसोड आप देखिए। यहाँ आई बटन में हम उसका लिंक भी प्रोवाइड करवा रहे हैं ताकि आप उससे संबंधित एपिसोड देख सकें। साथियों, डॉक्टर के लिए बहुत आसान होता है ये कहना कि आपका आईवीएफ असफल हो गया। उस माता पिता से पूछिए जिसने सपने संजोए थे। अगर सफलता की बात करें तो भी वो कह देते हैं कि केवल ये सत्तर प्रतिशत सफलता की इसकी दर है। तो साथियों, आज हम तुला लग्न के बारे में चर्चा करेंगे, इसलिए यदि आप तुला लग्न के हैं तो अपनी जन्म पत्रिका आप खोल करके बैठ जाइए और उसका मिलान आप ठीक ठीक से करते रहिए। इससे पहले कि हम तुला लग्न और निसंतानता पर चर्चा करें, एक बेहद जरूरी सूचना कि हम हमारे प्रत्येक एपिसोड के अंत में किसी न किसी जातक के प्रश्न का उत्तर देते हैं और ये प्रश्न हमें प्राप्त होते हैं आप लोगों के ही द्वारा यूट्यूब कमेंट के माध्यम से। साथियों, जब भी आप अपना कमेंट लिखना चाहें उससे ठीक पहले हैशटैग Acharya Chandrakant इस शब्द का प्रयोग जरूर करें और साथ ही बेहद आसान सा प्रश्न जो इसी एपिसोड से संबंधित होगा, इसी एपिसोड के अंत में आपसे पूछा जाएगा, उसका सही उत्तर भी साथ में जरूर लिखें।
साथियों, ये आपको स्क्रीन पर जो जन्म पत्रिका दिखाई दे रही है, ये है सात नंबर से प्रारंभ होने वाली जन्म पत्रिका, इसलिए ये है एक तुला लग्न की जन्म पत्रिका। तुला लग्न बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही संतुलित लग्न। योग कारक इसके सबसे बड़े हैं वो है शनिदेव, और शनिदेव ही यहां पर पंचमेश भी हैं। साथियों, सबसे पहले हम सौ प्रतिशत में से पचास प्रतिशत की चर्चा करेंगे, क्योंकि पचास प्रतिशत स्वयं में गुरु के हाथ में है। सिर्फ गुरु वो ग्रह है जिनके पास में इतना बड़ा आशीर्वाद है कि वो जिस पर भी मेहरबान हो, फिर चाहे कई बार पंचमेश भी साथ दे न दे, व्यक्ति को संतान की प्राप्ति हो जाती है। तो आपको सबसे पहले गुरुदेव पर दृष्टिपात करना है। यदि तीन स्थितियों में से कोई भी एक गुरुदेव की स्थिति आपकी जन्मपत्रिका में है तो आप निश्चित जानिए कि पचास प्रतिशत तो एकदम खरे हैं, एकदम सुनिश्चित है। सफलता की दर आपकी पचास प्रतिशत तो कोई टाल नहीं सकता। सबसे पहली बात कि यदि गुरुदेव इस जन्म पत्रिका में चार नंबर का अंक जहां पर आप लिखा हुआ देख रहे हैं वहां पर यदि विराजमान है तो गुरुदेव हो गए उच्च के और पचास प्रतिशत आपके यहां पर हो गए बिल्कुल खरे। दूसरी स्थिति, यदि इसी जन्म पत्रिका में गुरुदेव केंद्र या त्रिकोण में इनमें से कहीं पर अवस्थित है, तब भी आप अपने पचास प्रतिशत सुनिश्चित जानिए। तीसरी जो स्थिति है वो ये कि यदि इस जन्म पत्रिका के लग्न भाव में, नवम भाव में या फिर लाभ भाव में, इन तीनों में से कहीं पर भी गुरुदेव विराजमान हैं तो वो अपनी सीधी और स्पष्ट दृष्टि से, पूर्ण दृष्टि से पंचम भाव को देख रहे हैं और यहां पर भी वो पचास प्रतिशत आपकी समस्या आसान कर देते हैं, या हमारी भाषा में कहें तो पचास प्रतिशत आपकी आईवीएफ सफलता के दर सुनिश्चित कर देते हैं। अब करते हैं बात बचे हुए पचास प्रतिशत की दस दस प्रतिशत के हिसाब से। सबसे पहले आप दृष्टिपात कीजिए पंचमेश शनि पर। यदि पंचमेश शनि अस्त नहीं है, अर्थात सूर्य के साथ में जाकर के विराजमान नहीं है, तो आप दस प्रतिशत इसमें और जोड़ लीजिए। दूसरी बात, यदि पंचमेश शनि त्रिक स्थानों पर नहीं है, अर्थात छठे, आठवें या बारहवें भाव में नहीं है, तब फिर आप और उसमें दस प्रतिशत का प्रावधान कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं।
तीसरी बात, यदि पंचमेश शनि राहु और केतु इन दोनों में से किसी के साथ में भी युति करके नहीं बैठे हैं, तब आप और उसमें दस प्रतिशत का इजाफा कर लीजिए। चौथी बात, यदि पंचमेश शनि नीच राशि के नहीं है, अर्थात वो सप्तम भाव जहां पर कि एक नंबर का अंक लिखा है वहां पर नहीं बैठे हुए हैं, तब आप और इसमें दस प्रतिशत जोड़ लीजिए। पांचवी और अंतिम शर्त है पंचम भाव। पंचम भाव यदि पाप कर्तरी दोष से मुक्त है, अर्थात जहां पर आप दस और बारह ये दोनों नंबर के अंक लिखे हुए देख रहे हैं, इन दोनों ही भावों में एक साथ में यदि राहु, केतु, शनि, मंगल, सूर्य इस प्रकार के पाप या क्रूर ग्रह नहीं हैं, तो आप दस प्रतिशत इसमें और भी जोड़ लीजिए। इस प्रकार से आप अपनी सफलता का दर स्वयं सुनिश्चित कर सकते हैं, ज्ञात कर सकते हैं, बेहतर निर्णय ले सकते हैं। सबसे बेहतरीन निर्णय तो साथियों यही होता है कि कुंडली मिलान के समय इस बात को सुनिश्चित कर लिया जाए। विद्वान जो कि कुंडली मिलान करते हैं, ये उनका दायित्व होता है कि वो वर और वधू की कुंडली देखें, संतान पक्ष को ठीक से देखें, ताकि इस प्रकार की परेशानी किसी भी दंपत्ति को झेलनी ना पड़े। दूसरी बात, जब भी आप I V F के लिए जाते हैं तब आपको गुरु की दशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा, गोचर, इन सब पर जरूर दृष्टिपात करना चाहिए। यदि ये आपके फेवर में होंगे तो पहले ही अटेम्प्ट में आपको I V F में सफलता अवश्य मिलेगी। आइए साथियों, अब हम बढ़ते हैं आज के हमारे कमेंट के चरण की ओर। आज हमने कमेंट शामिल किया है देवेश कुमार जी का, जो कि उन्होंने लिखा है नागपुर महाराष्ट्र से। देवेश जी, आपने पूछा है कि आपकी स्थायी नौकरी कब लगेगी। जो दो हज़ार बाईस आएगा, जनवरी में ही आपके लिए वो नौकरी की सौगात लेकर के आएगा। जब भी आप किसी परीक्षा या इंटरव्यू के लिए जाते हैं, गौ माता के दर्शन करके जाएं, आपकी परीक्षा में सफलता सुनिश्चित जरूर होगी। साथियों, अब आज का बेहद ही आसान सा प्रश्न। आज हमने चर्चा की Tula Lagna की। आपको ये जवाब देना है कि पंचमेश कौन सा ग्रह होता है Tula Lagna में। आप सभी स्वस्थ, समृद्ध और शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करें। नमस्कार।
जीवन में किसी समस्या का सामना कर रहे हैं, जैसे कि शादी में देरी होना, पति पत्नी में मनमुटाव या तलाक तक की नौबत आ जाना, संतान का प्राप्त न हो पाना, नौकरी या धन प्राप्ति में बाधा आना, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में किसी न किसी प्रकार की बाधा आना, तो आज ही अपनी जन्म पत्रिका का संपूर्ण विश्लेषण करवाएं और पाएं समस्या से सदैव के लिए मुक्ति।